अगर आपको कोई बार-बार अपने WhatsApp ग्रूप में एड कर लेता है या फिर आप लोग जिसको नहीं जानते हैं ओ भी अगर उसके पास आपका नंबर हो तो अपने WhatsApp ग्रूप में आपको एड कर लेता है तो इन सबसे बचने के लिए मैंने आज के इस वीडियो में आपको बता करने वाला हूँ आज के इस वीडियो में तो वीडियो को बिना स्किप किये आप लोग अंतक जरूर देखिएगा ताकि पूरा का पूरा प्रोसेस आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथी साथ वेल आइकन को प्रेस करके और सेलेट कर लीजिएगा ताकि जब्मी में कोई वीडियो अपलोड करो उसका नो वहां पर सो करेगा और फिर में आपको पूरा का पूरा प्रोसेस बता जाता हूं कि कैसे आपको सेटिंग करना है तो सबसे पहले आप लोग अपना जो वाट्सप है उसको ओपेन कर लीजिएगा ओपेन करने के बाद यहां पे कुछ इस परकार का इंटरफेस दिखता है आ अब क्लिक करना है अब क्लिक करने के बाद फिर आपको जाना यहां पर प्राइवेसी वाले और जो सबसे आपको मिलता है और यहां पर जाके आपको करना है थो थोड़ा सा सक्रॉल अब आप लोग समिक्रो स्क्रॉल करते ह तो स俺 करते हैं आपको मिलता है group का option आप लोग यहां पे देख सकते हो कुछ इस परकार का इसका जो interface से ISO करता है और यहां पे मिलते हैं आपको group का option आपको इस group वाले option क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपका रहता है हमेशा से everyone तभी किसी के पास भी अगर आपका number हो तो जब चाहे जहां चाहे और जिस group में चाहे आपको add कर सकता है तो आप लोग का सबसे पहले काम चाहे हो क्या करना है कि यहां पर आपको तो तीन option मिलते हैं पहला तो आपका everyone है तो कोई भी आपको add कर सकता है दूसरा जो होता है माइक का होता है अब माइक का का जो यहां पर option होता है तो माइक कंटेक में जितने भी आपके contact लिस्ट में लोग होंगे वो लोग भी आपको अपने group में add कर सकते हैं आपको तो उन सभी लोगों से भी बचना है तो सबसे आपके लिए easy होगा कि आप लोग यहाँ पर जो सबसे नीचे यहाँ पर आपको option दिख रहा है आप लोग देख सकते हो my contact expect का अब आपको यहाँ पर click करना है और click करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो click करने क लिए गएड कर पाएंगे otherwise कोई भी नहीं कर पाएगा तो आपको बस simply जाना है और जिन लोग को allow करते हों कर लिजिएगा नहीं करना है आप लोग मत किजिएगा आपको simply यहां पर जो green tick है उसपे click कर देना है click करने के बाद आप लोग देख सकते हैं settings आपका चेंज हो गया गुरूप का अब आपको कोई भी एड नहीं कर सकता है तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है इसका आप लोग ऐसे ही करके इजीली सब कुछ कर सकते हो तो उमीद करता हूँ जो भी मैंने बताया आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा इससे कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूर सकते हो तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते है नए वीडियो में तब तक के लिए टाटा बैबै कि लिए हो गएड़ु को तो आप लूँ अवाद बआए भी लिए हुत है के लिए।